फटक, 30 सेकंड में खबर, डाउनलोड कीजिए तक एप, लिंक डिस्क्रिप्शन में 17,213 ये आज के दिन की क्लोजिंग है, 19 अंक गिरकर निफ्टी पे, निफ्टी बैंक भी 138 अंक कमजोर हुआ, और सेंसेक्स में 90 अंकों के आसपास की गिरावट देखने को मिली, आज IT और बैंक ये दोनों ही सपोर्ट नहीं कर रहे थे मार्केट को, तो कही न कहीं पता था शुरुआत में ही, कि आज कोई बहुत बड़ी चाल तो, ठीक एकस्पारी से एक दिन पहले बन नहीं सकती है, इंडिन मार्केट में, एडवांस डिकलाइन, मातर 19 ऐसे शेर्स निफ्टी में, जो हरे निशान की क्लोजिंग करके गए हैं, और 31 ऐसे शेर्स जहां पर लाल न इंडिक से जुरे जो कंपनिया थी, वहां पर चाल बहतर थी, आईशर लगबख 3% उचल गया, बजाज ऑटो 3% का रिटर्न डिलिवर कर गया, सन फार्मा, डिविस, फार्मा सेक्टर में ये तेज थे, 2-3% उपर, और इंडिसिंट बैंक निशले सरों से पलटा, तो पॉने 2% कमजोर, आईटीसी में 1.5% की गिरावट देखने को मिल थी, कोल इंडिया, ग्रासिम, एंटीपीसी, ये कुछ ऐसे स्टॉक जहां पर सवाएक परशन से 1.5% के आसपास की गिरावट आज के सत्र में दर्च हुई है, लेकिन कमाल कर गए कुछ ऐसे स्टॉक जो अ प्रामपूर चीनी 5% उपर, जी एन एफसी 4% उपर, एबी क्यापिटल, एन बी सीसी, हनिवेल आटोमेशन जैसे स्टॉक दो परशन से 3% का रिटर्न डिलिवर कर रहे थे, आईडी एफसी, सुप्रीम इंडस्ट्री, स्टार्टक कम्मिनिकेशन, हिंद कॉपर, अब जनव के रिटर्न डिलिवर करता हुआ नदर आया, लेटेंट व्यू अनलिटिक्स 8% उपर था, मेट प्लस हेल्थ 7% उपर, डेटा पैटर्न और SJS एंटर्प्राइज जैसे स्टॉक 5% से 7% का रिटर्न डिलिवर कर गए, गो कलर, टेगा इंडस्ट्री, मैप माई इंडिया और जैसे जो स्टॉक से यहां पर 3% से 3.5% का रिटर्न आज के सत्र में, और मैप माई इंडिया तो लगातार 2 ट्रेडिंग सेशन कमाल के भीते हैं इस स्टॉक के लिए, लेकिन सेक्टर्स ढूंडे जाएंगे, कहां थी तेजी आज, तो उसमें आप पाएंगे, हेल्थ केर, ह तीविस लाब्स 2-5% ऊपर और थायरो के और कमाल कर गया, 5.5% की छलांग, ऐसे ही क्रिस्टना डियागनॉस्टिक्स, 11% का रिटर्न डिलिवर कर रहा था, फॉर्टेस 2-5% के आसपास की मजबूती, यहां पर भी देखने को मिली, लेकिन आटो, जिसमें आईशर मोटर्स निफ्टी का ही टॉप गेनर है, 3.5% ऊपर था, बजाज ओटो 3% ऊपर, इसके लावा, टीविस मोटर में भी 2% की तेजी बनी, MRF, अमाराजा, मारुती, बालकृष्णा, इंडस्ट्रीज, हीरो मोटो कॉप, यहां पर हलकी तेजी के साथ हुआ काम का आज, बजार खुलत जैसे स्टॉक्स एक परशन से और देर परशन के आसपास इन स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली, मीडिया में आज सबसे जाधा तूटा डिश टीवी, साढ़े तीन परशन नीचे बंध हुआ, PVR, नेटवर्क, एटीन और जी जैसे स्टॉक्स भी एक परशन से लग इंडियन बैंक, इंडियन बैंक, बैंक ऑफ महराश्टरा, आयो बी, कैंडरा बैंक जैसे स्टॉक्स ते कमजोर, और सरकारी कंपनियों में स्टील अथोरिटी, नालको जैसे स्टॉक्स कमजोरी जहिल रहे थे, और IRCTC जाध होगा कल के सतर में एक उच्छाल देखने को मिल बात वही है, मिड क्याप और स्मॉल क्याप कंपनियों पे दाव लगा, मिड क्याप गेनेज में सबसे आगे निकला आज, इंडिया ग्लाइकॉल, बीस परसंट का अपर सरकिट, इसके लावा, रिस्पॉंसिव इंडस्टी उननिस परसंट उपर, एप्टेक और सन फार्मा आज देखने को मिला, ऐसे ही लक्षमी और और आयर भी 55% उपर ये दोनों ही स्टॉक्स बंद हुए हैं, मिड क्याप लूजर्स में आज जेके सीमेंट कर दिन नहीं था, यहां थी प्रॉफिट बुकिंग और 5% नीचे क्लोज करके गया है, मिंडा इंडस्टी में भी आज मुनाफ़ वसूली देखने को मिली, 4% ये कमजोर, Phoenix Limited, Verox Engineering और TCI Express जैसे स्टॉक्स 3% से 3.5% का दबाव जिल गए, और Suntech, Tanla, Platform, Timkin, E-Clerks जैसे स्टॉक्स 2% से 3% के आज़ पास की गिरावट इंतमाम स्टॉक्स में देखने को मिली, लेकिन स्मॉल क्याप्स में आज 10% उपर थे, Indotech Transformers 9% उपर, Manglam Drugs, भारत रसायन और Patel Engineering जैसे स्टॉक्स 8% से 9% की तेजी तमाम स्टॉक्स में देखने को मिली, बावन हफ्ते का उचितम स्थर, Escorts ने चुआ है, Metropolis, Radico और वर्दमान टेक्स्टाइल ने चुआ है, अब आगे क्या होगा, देखिए, अल्र तरीन तेजी हमने अल्रडी Lower Level से Markets में देख लिया, आज हाला कि एक Range Mode देखने के मुझे और उमीद भी यही है कि Range में फस्ते होई नजर आएंगे, लेकिन अब भारते बजारों पे दाव लगेगा, Result Season का, Budget का, और अब जब Next Series शुरू होगी, यानि कि January Series, तो बड़े institutions के Fund Allocation होंगे, पूरे साल के लिए, वो भी कहीना कि एक बहुत बड़ा Trigger Indian Markets के लिए जोड़ता हुआ नजराएगा, FIS पहली बार कल के सतर में खरेदारी करते हुए नजराए थे, मातर Cash Market में 207 करोर की खरेदारी जरूर की हो, लेकिन हाँ, बिक्वाली पे लगा है ब्रेक, बार डेटा निकलना पाकी है, अब देखना होगा कि आने वाले समय के लिए, FIS का क्या रुख होता है, दिसम्बर में अब तक लगभग 34,107 करोर की बिक्वाली ओरड़ी वो कर चुके हैं, लेकिन देखते हैं कि जन्वरी सीरीज में वो लोटते हैं कि नहीं, और तो रिजिस्टेंस के तोर पे 17,350, 17,380 हमने कोई छेड़ शाड़ नहीं की, और सपोर्ट के तोर पे भी आज लोवर लेवल जो था 17,150 वो ब्रेक नहीं हुआ, यह अभी तक सपोर्ट की तरह आट करेगा, इसके लावा 17,090 यह दूसरा सपोर्ट रहेगा, किसी भी साइड अगर रेंज टूटते हैं, तो उसके बाद ही पुजिशन एड़ आन या फिर बिक्वालिक या खरीदार की पुजिशन एड़ आन करने की बात होगी, फिलाल तो दायरे में ही फसा रहेगा मार्केट ऐसा लग रहा है, और देखना होगा कि आप नई सीरीज के खिलाड़ी क कौन निकल के आएंगे मार्केट में, उसमें थोड़ा इंतजार आपको हो सकता है कि करने को मिले, क्योंकि अभी कंसॉलिडेशन मोड पर हो सकता है, इंडिन मार्केट से रहते हुए नदर है